Evening everybody, welcome to my channel TheInvisibleTrader। आज आप लोग मेरे को गालियां नहीं देंगे, स्पेशली इंट्राडे लोग तो गालियां नहीं देनी चाहिए, पोजिशनल लोग दे सकते हैं फॉर श्योर, बट पोजिशनल लोगों के लिए मैंने बोला था, डिस्कस कर लेते हैं हमने बोला क्या था आइडियली, राइट। एंड देन ये सब ऑफ कर देते हैं। हमने मार्केट में क्या बोला था, अगर आपको ध्यान दिया होगा कि हमने बोला था कि मार्केट में हम एक बुल रन देख सकते हैं मार्केट में। हाउएवर शायद मैंने दो बार आपको क्वेश्चन किया था और वीडियो एंड करते करते आपको क्वेश्चन किया था कि कभी भी हम अगर डेली में बोल देते कि फुल डे मार्केट पॉजिटिव रहेगा या नेगेटिव रहेगा, astro कॉन्ट्रा हो सकता है, राइट। वीडियो खत्म करते करते भी ये मैंने बोला था, और उसका स्पेशली इंट्राडे वालों का, राइट। और स्पेशली मैंने क्या बोला था कि मार्केट अगर पहला one hour forty five minutes specially negative हो जाता है, which is market is like this, यहां तक आपकी कंफर्मेशन 9:45 तक हो जाना चाहिए था कि मार्केट अभी नीचे साइड ही जाएगा, right. Safe trader, intraday trader. दूसरी चीज मैंने क्या बोली थी, एक एच पैटर्न आपको बना के दिया था, बोला था मार्केट जिस साइड क्रॉस करके सस्टेन करेगा उसी साइड मार्केट पोजीशन देगा। हाउएवर एज में हमारी ये कंडीशन थी कि वेज पैटर्न में हमारी कंडीशन ये थी कि ये दोनों साइड जा सकता है, किसी भी साइड ये जा सकता है। तो मार्केट ने वेज पैटर्न को क्रॉस तो किया अपर साइड, अगर आप देखोगे, राइट, क्रॉस किया, but it did not sustain more than one candle, right. ये नीचे आ गया। सो, यहाँ पे जब कैंडल ये आ रहा था ना, यहाँ पे, यहाँ पे ही आपको घबरा घबराहट होने की जरूरत होनी चाहिए थी अगर आप सी में थे, राइट। क्योंकि ये कैंडल टूटते ही, जैसे यहाँ पे ये वाला stop and this red candle, ये कैंडल पे आइडियली आपकी एक पी बाइंग होनी चाहिए थी आज पर प्राइस एक्शन। और हमने जो डिस्कस किया था, मेरा व्यू को छोड़ दो, वो तो गलत गया गलत गया, ठीक है, जो हमने बोला था कि पॉजिटिव साइड जाएगा, बट प्राइस एक्शन के हिसाब से अगर आप इंट्राडे ट्रेडर हो तो ये वाला एक आपकी बेसिकली फॉल होनी चाहिए थी, मतलब पी बाइंग होनी चाहिए थी। दूसरी पी बाइंग आपकी यहाँ पे होनी चाहिए थी जब ये ब्रेकडाउन हुआ था, क्योंकि ठीक है ये ब्रेकडाउन पे भी एक बाइंग आपकी होनी चाहिए थी, और एक सी की बाइंग यहां से यहां तक होनी चाहिए थी। ये सबको पता है हमने सी बाइंग यहाँ पे क्यों ली थी, राइट। मैं अपना ट्रेड बताता हूँ, मेरा ट्रेड क्या है, इंट्राडे की बोलता हूँ, पोजीशन छोड़ दो। इंट्राडे में मेरा ट्रेड यहाँ पे था क्योंकि मेरा व्यू क्या था कि मार्केट यहाँ से इवन if ये ट्रेंड लाइन काटता है, मार्केट यहाँ से एक रिएक्शन देके ऊपर जाना चाहिए, क्योंकि टाइमिंग जो हमारी थी वो पॉजिटिव थी, राइट। तो पहला ठीक है, गिर गया गिर गया ठीक है। ये कैंडल ने मेरे को टाइम नहीं दिया लॉस स्टॉप लॉस लगाने के लिए। मैं सिस्टम में स्टॉप लॉस जनरली लगाता नहीं हूँ फर्स्ट टाइम, जैसे आपको बोला मैं सेकंड टाइम लगाता हूँ। तो ये जो कैंडल बन रही थी ये तो बना, ये ये अगर धीरे धीरे बनता ना तो फिर भी मैं स्टॉप लॉस लगा सकता था। ये कैंडल ने स्टॉप लॉस लगाने का टाइम ही नहीं दिया ideally, okay. And everybody knows कि जब मार्केट यहाँ पे था, राइट, सॉरी यहीं पे ही था मार्केट। जब यहाँ पे था तो मेरा यहाँ पे वन लाख का लॉस चल रहा था। It's not a small candle, अगर आप देखोगे ये ऑलमोस्ट हंड्रेड थर्टी पॉइंट का कैंडल है, ठीक है। तो यहाँ पे क्लोज टू मेरा वन लाख का लॉस चल रहा था। मैंने यहाँ पे वेट किया था एक बार, अगर आपको याद होगा कि सॉरी ये वाला, ये वाला यहाँ पे मेरी वन लाख की लॉस चल रही थी, ठीक है। ये कैंडल में मेरे को स्टॉप लॉस लगाना चाहिए था। मार्केट हमने बोला था कि इस लेवल पे मार्केट एक रिएक्शन दे सकता है, मार्केट ने दिया, अच्छा खासा बाइंग दिया, क्योंकि यहाँ पे हमारी बाइंग जोन थी, राइट। और मैंने बोला था ये बाइंग जोन के नीचे मार्केट आज जा नहीं सकता, ठीक है, बट मार्केट गया, ठीक है। तो मैंने स्टॉप लॉस काटा, मतलब यहाँ पे ये लेवल के आसपास, यहाँ पे एक छोटी सी बाइंग थी क्योंकि यहाँ पे ज्यादा लॉस हो रहा था। यहाँ पे एक छोटी सी बाइंग थी मेरी, यहाँ पे मैंने स्टॉप लॉस लगाया था, दस पॉइंट का लिया था। ये फॉल भी मैंने नहीं लिया। देन मेरी बाइंग जो थी वो बाइंग ये थी आइडियली, ओके, ये बाइंग थी। ये बाइंग जो है हम अपने को पैसा इसने सेव करके दिया है, बट फिर भी हम लोग आज लॉस में है ही है, ओके। वो तो सबको पता ही है, मैं लॉस में हूँ पर्सनली, इंट्राडे लॉस में हूँ। पोजिशनल जो ट्रेड है वो हंड्रेड पॉइंट लॉस में है, क्योंकि मेरा बहुत in the money P sell है। तो वो देखेंगे कल परसों तक क्या होता है, वो देखेंगे। मैंने बोला था कि मार्केट में ये फॉल अगर होता भी है तो जो पोजिशनल वाले हैं, क्योंकि नेक्स्ट एक्सपायरी की है, तो आप होल्ड करो एटलीस्ट फ्राइडे तक, उसके बाद देखते हैं, ठीक है। नाउ देखो मार्केट में आ, जो आ, अभी पोजीशंस बनेंगे, Nifty की अगर बात करते हैं, Nifty तो ये मैंने एक लेवल दिया था, आप लोग को याद होगा 200 के आसपास, ये 190 200। मार्केट अगर देखोगे तो 200 से ऊपर गया है, लाइक 20 पॉइंट्स के आसपास, 40 पॉइंट्स, मार्केट 40 पॉइंट्स ऊपर गया है। And I was very clear के हाँ इसने हमारा प्राइस एक्शन को एक्सपेक्ट रेस्पेक्ट कर रहा है और ऊपर ही जाएगा, बट समबडी सडनली डिसाइडेड कि नहीं मेरे को सेल करना है, and this sell is brutal and then this is brutal and all those, right, okay. तो this is a little bit dangerous sell in Nifty. Uh, सबको पता है ये हमारा वीकली डू डाई लेवल था, यहाँ पे बाइंग बनती थी आपकी, राइट। अगर आप देखोगे 18,050 में एक बाइंग बनती थी जिसने आपको ऑलमोस्ट 80 पॉइंट्स की बाइंग दी। ये बाइंग आपको लेना चाहिए था, जो मेरे वीडियो देखते हैं उनको पता है, यहाँ पे अटेम्प्ट तो करना ही चाहिए एक्चुअली, जो एक 80 पॉइंट की बाइंग आपको दे सकता था। और हमने, अगर आपको याद होगा, हमने अपनी सी की बुकिंग भी यहीं पे की थी, जिसके बाद मार्केट फॉल हुआ था और सारा फॉल हो गया। तो यही सी ने आज हमको बचाया, अगर आप देखोगे इंट्राडे में। अदरवाइज मेरा कोई पी बाइंग का पोजीशन नहीं था, या फिर कोई सी सेलिंग का पोजीशन भी मेरा नहीं था, राइट।
नाउ कल की ट्रेडिंग कैसे होगी? पहली चीज तो ये है कि कल की जो, अगर जो मैं बोल रहा था कि ये जो फॉल दिया गया है मार्केट में, सिर्फ तीन स्टॉक्स को बहुत जबरदस्त ठोका गया है, वो है H D F C bank, H D F C and Reliance. ये तीनों को ही मोस्टली राइट सेल करा के बड़ा बड़ा जो पोजीशन है, बड़ा मूव Nifty का जो है वो इन्हीं से आया है। तो F I I were on sale, heavy sale today of course, but problem ये है कि डी आई, डी आई भी काफी अच्छा खासा सेल में थे, राइट। तो डी आई भी अच्छा खासा सेल में थे। डी आई की क्वांटिटी आज अगर देखोगे ज्यादा थी, ऐसी नहीं कि ज्यादा नहीं थी। That is the reason there is a brutal fall. Okay, एक हमारी वीकली व्यू ये थी कि मार्केट 18,050 के नीचे नहीं जाएगा, जिसमें हमने ऑलमोस्ट गारंटी करी थी कि नहीं जाएगा मार्केट इसके नीचे। Now that view looks a little bit difficult कि शायद पता नहीं, शायद 2023 का फर्स्ट वीक का वीकली व्यू ही गलत हो जाए। However after looking at this, मेरा व्यू कल भी और परसों दोनों मिला के थर्सडे एंड फ्राइडे मेरा बुल में ही रहेगा। कैलकुलेशंस शायद वेडनेसडे गलत चले गए होंगे, बट इंट्राडे वालों को ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए थी, पोजिशनल वालों को आ सकती है, बट पोजिशनल वालों को मैंने फ्राइडे तक रखने के लिए बोला है। My view would still be Thursday Friday on buy on dip side. Movement कितना बढ़ा देगा वो देखते हैं, right, but I would still be on buy on dip side ideally. Okay, बाकी देखते हैं। आ, कल, कल भी आपका जो गेम होगा वो गेम वन आवर बेस पे होगा टाइम पे। अगर astro कॉन्ट्रा हो जाता है देन व्यू तो रॉन्ग हो ही जाएगा, then in that case we can see a brutal fall, right. So अगर आप सेफ ट्रेडर हो तो 40-45 मिनट्स वेट करके देखो कि मार्केट ट्रेंड क्या बना रहा है। मार्केट अगर गैप डाउन होके ट्रेंड अपर साइड बना देता है then you might see a fall, that's okay, but ये डिप को बाय कर लेना है आपको। यहाँ तक 18,100 टू 113 तक हम लेके आएँगे। और market irrespective of gap up हो या गैप डाउन हो, मार्केट ने अगर डाउन ट्रेंड पकड़ा है पहले एक घंटे में तो mostly I look for sell on rise only, intraday की बात कर रहा हूँ। उस केस में 17,900 can easily be achieved, can easily be achieved, okay, down side में, और इसके नीचे भी शायद जा सकता है, ओके, क्योंकि मेरे ख्याल से थर्सडे का जो टाइमिंग है फिफ्थ जनवरी का, ये एक बार देख लेते हैं।
कि मार्केट बोल क्या रहा है। So 9:15 to 9:40 negative bias, that means market बोल रहा है कि पहले आधा घंटा मार्केट नीचे जा सकता है। एंड देन 9:40 टू 2:30 जो है मार्केट बाई ऑन डिप्स है, 245 टू 330 नेगेटिव बायस है। When I'm saying negative bias, that means I'm expecting the fall to be slow, right? It might be slow, might be big, but expectation ये है कि स्लो हो, ठीक है। तो हमारी इस सिनेरियो के हिसाब से एक लेवल जो आपकी बनती है 983 पे गैप डाउन होके मार्केट अगर जाता है 983 से हम बाय कर सकते हैं। 18,000 का जो राउंड लेवल है, मोटा मोटा समझ लो 18,000 के राउंड लेवल से we can go for a buy and we can go for a 100 to 130 points का बाय। यहाँ तक मार्केट शायद आ सकता है। मार्केट अगर गैप अप होके जाता है तो हम डबल बॉटम से भी ले सकते हैं। ओके, टारगेट दोनों में सेम रहेगा। आई थिंक 131 को क्रॉस करके मार्केट ऊपर जाना थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है मेरे को। कल चला गया तो चला गया, क्योंकि 245 तो तक तो हम सेल में नहीं रहेंगे, अनलेस जो मैंने अभी सिनेरियो आपको 1 आवर कॉन्ट्रा वाला बताया वो हो जाए। वो हो जाएगा तो फिर तो बाय में रहना ही नहीं है, फिर तो इसको इग्नोर ही कर देना है हम लोगों को। सिनेरियो वही बनेगा। तो टाइमिंग पे डेफिनेटली गेम खेलेंगे। टाइमिंग अगर हमारा सही हो गया तो बुल साइड रहेंगे, क्योंकि बुल रन है और फ्राइडे भी बुल रन कंटिन्यू हो सकता है। It might basically reach 250 300 का लेवल फ्राइडे तक। जो हमारा एक व्यू था कि हम लोग 500 तक पहुँच जाएँगे, 18,500 तक का मैंने टारगेट दिया था आपको कि मार्केट में हम 18,500 तक जाने की पॉसिबिलिटीज है। अगर ये फॉल नहीं आता तो शायद हम चले जाते, बट अब नहीं, ठीक है। सिमिलरली Bank Nifty में भी अगर आप देखोगे, आ, आज तो Bank Nifty नहीं, ये देखो, ये जो मैं बाई बोल रहा था ये बाई मेरा था बाई जोन में, बट स्टॉप लॉस नहीं लगाया मैंने, ठीक है। यहाँ पे एक बाइंग थी, यहाँ पे भी जो, ठीक है, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, दोबारा नहीं करते हैं। कल जो आपकी बाइंग यहाँ पे बनेगी वो बनेगी अराउंड 42,770 पे, और यहाँ पे भी आप अच्छा खासा बाइंग अप टू ये लेवल तक लेके आ सकते हो 43,200, 200, 220, ये जो लेवल है इसके ऊपर नहीं जाना चाहिए मेरे हिसाब से, जाएगा तो बोनस है, irrespective of how big the positive side is. Okay, clear. Now ये हो गई हमारी पॉजिटिव साइड की मूव। मार्केट अगर गैप अप ओपन होता है तो डबल बॉटम पे भी ले सकते हो, ये एक्चुअली है ट्रिपल बॉटम, बट इसमें थोड़ा सा प्राइस एक्शन का वेट करना, फिर आप ले सकते हो। और मार्केट अगर यहाँ पे आया तो कल एक्सपायरी है, जबकि हमारा लास्ट 40-45 मिनट सेल का दिखा रहा है, तो bias is negative, I would not recommend. अगर यहाँ तक आ जाता है, या तो स्कैल्पिंग करो लाइक 50-100 पॉइंट, उससे ज्यादा नहीं, या फिर लंबा बाय मत करो, ठीक है। स्कैल्पिंग आप कर सकते हो एक सेल का, ठीक है। That is how the trade, यही दो ट्रेड हैं। और डाउन साइड में कंटिन्यूएशन होने के लिए 42,500 Bank Nifty आ सकता है, अगर पहला एक घंटा आ, जो है मार्केट डाउन साइड स्ट्रांगली रह जाता है। नहीं, कल पहला एक घंटा, सॉरी, कल पहला एक घंटा काम नहीं करेगा, क्योंकि नाइन टू नाइन फोर्टी तो हम तो नेगेटिव ही ढूंढ रहे हैं। ओके ठीक है, तो पहला एक घंटा वाला रूल कल काम नहीं करेगा आइडियली, क्योंकि एक घंटे के बाद ही हमारा रिवर्सल है, ठीक है। ओके सॉरी, हाँ सॉरी, मैं सोचा था नाइन फिफ्टीन से बाइंग है, नाइन फिफ्टीन से बाइंग नहीं है। तो पहला एक घंटा अगर नेगेटिव होता है तो बाय, अगर ग्रीन कैंडल बनता है प्राइस एक्शन के साथ बाय करना है, स्टॉप लॉस लगा देना, ठीक है। जो डे लो होगा उसका प्लीज स्टॉप लॉस लगा देना, थोड़ा सेफ ट्रेडिंग करेंगे। और अगर आपको लंबा गेम खेलना है तो ट्रेल बहुत कम करना, ठीक है। जैसे मार्केट यहाँ पे है तो ट्रेलिंग यहाँ तक करो, या फिर आप अपने ग्रेड के हिसाब से प्रॉफिट भी बुक कर सकते हो। वन आवर वाला थ्योरी कल काम नहीं करेगा, ठीक है। इट्स, क्योंकि कल फुल डे पॉजिटिव नहीं है, पहला एक घंटा डाउन है, उसके बाद मार्केट अप है। हाँ उल्टा हो गया तो वो हो सकता है कि मार्केट उल्टा मतलब कॉन्ट्रा अगर हुआ, कॉन्ट्रा में <laughs> मार्केट अगर पहला एक घंटा ऊपर चला गया, देन वी विल सी कि आइडियली मार्केट फिर बड़ा सेल हो सकता है, कॉन्ट्रा हो सकता है। वन आवर रूल काम नहीं करेगा बट कॉन्ट्रा माइट हैपन, ठीक है। हाउएवर मोटा मोटा अगर मैं देखूं, लेट से मार्केट फ्लैट ओपन हो जाता है, मार्केट अगर फ्लैट ओपन हो जाता है तो मेरे ख्याल से अपर साइड की कैपिंग यही होनी चाहिए, डाउन साइड की कैपिंग ये होनी चाहिए 760 की। Nifty में भी अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है, अपर साइड 130 टू 160 मैक्सिमम, ये लेवल 170, उससे ज़्यादा नहीं, बट ये, यही बहुत है। और नीचे साइड इज अराउंड 18,000 का मोटा मोटा लेवल, ठीक है। बाकी जो होगा लाइव में देखेंगे। Thank you very much, good night, जय माता दी।